Welcome to Sadbhavna News and I am Poonam Sharma. Indore bar association के अध्यक्ष दिनेश पांडे ने कहा कि हम रिवॉल्वर और तलवार लेकर कोर्ट में आएंगे। दरअसल पाँच अक्टूबर को जबलपुर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बाहर धरने पर बैठे वकीलों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। इसके विरोध में गुरुवार को राज्य अधिवक्ता परिषद के कहने पर वकील हड़ताल पर हैं। जबलपुर की घटना पर ही दिनेश पांडे ने ये बयान दिया है। इंदौर बार एसोसिएशन के अध्यक्ष ने कहा कि यदि पुलिस कोई कदम नहीं उठाती है तो हम रिवॉल्वर और तलवार लेकर जिला कोर्ट में आया करेंगे। इसके अलावा हमारे पास कोई अन्य विकल्प नहीं है। ना हम कोई विवाद करना चाहते हैं, ना ही हम अपराधी बनना चाहते हैं। हम कानून को अपने हाथ में नहीं लेना चाहते, लेकिन इस तरह की घटना इंदौर में होती है तो बार एसोसिएशन उसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। यदि वकीलों के प्रोटेक्शन एक्ट की मांग नहीं सुनी जाती है तो हमें रिवॉल्वर के लाइसेंस दे दिया जाए, जिससे कि हम अपनी सुरक्षा स्वयं कर सकें।
किसी दिन हमारे ऊपर आएगी तो फिर अभिभाषक बंधुओं को तो अपने हथियार उठा करके फिर खुद खुद सुरक्षा करेगा अपनी, फिर कानून अपने हाथ में लेने का प्रयास करेगा। और अभिभाषक ये चाहता नहीं कि कानून अपने हाथ में ले। हमारे पास हथियार हमारा पेन है, कलम है हमारी, मगर फिर मजबूरी आएगी तो रिवॉल्वर और तलवार हमारे को लेके घर से निकलनी पड़ेगी यहाँ तक आने के लिए।
जबलपुर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गेट नंबर एक से एंट्री रोके जाने पर पाँच अक्टूबर को वकील धरने पर बैठ गए थे। इसी बीच प्रधान जिला सत्र न्यायाधीश नवीन कुमार सक्सेना की कार पहुंची तो वकीलों ने रोक ली। मजबूरन उन्हें पैदल ही अंदर जाना पड़ा था। नाराज जिला सत्र न्यायाधीश ने इसकी शिकायत एसपी कलेक्टर से कर दी थी। इसके बाद पांच थानों का बल मौके पर पहुंचा और वकीलों को गिरफ्तार कर लिया गया। कुछ देर बाद ही सभी को छोड़ दिया गया था। Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.